हेलो एवरीवन, आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है आपके अपने channel Rk study point 99 में। तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि सब अच्छे होंगे और अपनी परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे। कुछ विद्यार्थियों के जो अपनी जो परीक्षा है वो कल स्टार्ट होने वाली है और कईयों की जो है चार अप्रैल से होगी, क्योंकि ज्योग्राफी का पहला इसका जो है एग्ज़ाम है। और इसके अंदर मैं कुछ आपको हिंदी अनिवार्य के अंदर जो अपनी बुक है अभिव्यक्ति माध्यम, आप सभी को पता है कि इनमें से क्वेश्चन जो है आने हैं। तो फीचर आलेख के पर जो प्रश्न बनते हैं इम्पोर्टेंट, इनमें से जो है बाहर नहीं आएँगे। कुछ मैं मोस्ट आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ब्लू प्रिंट पर आधारित बता रहा हूँ। तो इसके अंदर हमारा जो हमारा जो पहला क्वेश्चन है, पहले तो हम वो देख लेंगे। इससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अपने प्यारे से कोमल से हाथों से जो है तो लाल कलर के अंदर जो बेल आइकन, जो अपना सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, जो बेल आइकन दिख रहा है, पहले तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करिए और फिर बेल आइकन को प्रेस करिए। तो इसके अंदर हमारा जो पहला क्वेश्चन है कि फीचर के अन्य नाम क्या है। तो इसके अंदर आपको दिए गए हैं फीचर के अन्य नाम। फीचर को रूपक, शब्द चित्र और शब्दों द्वारा चित्रांकन करने वाली कला भी कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर हमारा दो दो नंबर क्वेश्चन है, फीचर क्या है। तो सब कुछ यहाँ पे बता रखा है कि समाचार लेखन की विभिन्न शैलियों में से एक फीचर लेखन है, जो कि मैंने यहाँ पे आपको नाम दे दिए हैं, ठीक है। आत्मनिष्ठ लेखन की फीचर कहलाता है, ठीक है। आपको मैंने यहाँ पे नाम दे दिए हैं, आप जो है इसको स्क्रीनशॉट, इसकी जो स्क्रीनशॉट है वो भी ले सकते हो और जो है आप साथ साथ में इसको जो है नोट कर सकते हो। प्रश्न नंबर तीन है कि फीचर समाचार से कैसे अलग है। फीचर लेखन में लेखक के पास अपनी राय व्यक्त करने और अपनी भावनाएँ जाहिर करने का अवसर होता है, परंतु समाचार में वह ऐसा नहीं कर सकता, ठीक है। उसके बाद हमारा चार नंबर क्वेश्चन है, फीचर लेखन और समाचार लेखन में अंतर लिखिए। तो भाई फीचर लेखन में कल्पना का भी मिश्रण किया जा सकता है, परंतु समाचार में तथ्यों पर जोर रहता है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद हमारा पाँच नंबर प्रश्न है, समाचार लेखन और फीचर की शैली में क्या अंतर है। तो भाई अंतर हमें बताना है। समाचार लेखन में उल्टा पिरामिड शैली का प्रयोग किया जाता है, फीचर लेखन की कोई शैली नहीं होती, यह किसी भी शैली में लिखा जा सकता है। इसकी शैली बहुत हटकर कथात्मक शैली की तरह होती है, जिसमें कला जिसमें कला सबसे आखिर में आता है, ठीक है। क्लाइमैक्स जो होता है ना, वो सबसे आखिर में आता है। छः नंबर प्रश्न हमारा है कि फीचर की भाषा कैसी होनी चाहिए। फीचर लेखन की भाषा सरल, रूपात्मक, आकर्षक और मन की मन को छूने वाली होती है, ठीक है। उसके बाद हमारा जो आ, आ, सात नंबर प्रश्न है कि फीचर लेख लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। आठ नंबर प्रश्न है कि एक फीचर को रोचक और आकर्षक कैसे बनाया जा सकता है। हमारा नौ नंबर क्वेश्चन है, संपादकीय लेख एवं फीचर में अंतर स्पष्ट कीजिए। दस नंबर प्रश्न है कि फीचर का क्या उद्देश्य होता है।
तो फीचर का उद्देश्य मैं आपको बता दूं कि फीचर का उद्देश्य पाठकों को सूचना देना, शिक्षित करना, उनका मनोरंजन करना। फीचर के गुण लिखिए भाई। तो फीचर में मानवीय भावनाओं का ध्यान रखना चाहिए। फीचर में पाठकों की रुचि के अनुसार होना चाहिए। फीचर को अपना मनोरंजन ढंग से प्रस्तुत करना चाहिए। फीचर और आलेख में मुख्य अंतर क्या है, ठीक है, ये अपने जो क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद हमारा तेरह नंबर प्रश्न है, फीचर के प्रकार कौन कौन से हैं। तो समाचार फीचर, व्याख्यात्मक फीचर, व्यक्तिगत फीचर और खोज परक फीचर और विज्ञान फीचर और खेल कूद फीचर, ठीक है। तो ये हो गए अपने। उसके बाद हमारा प्रश्न अगला है कि आलेख क्या है। उसके बाद पंद्रह नंबर प्रश्न है कि आलेख कैसे विषयों पर लिखा जा सक जाता है, जाना चाहिए, ठीक है। आलेख कैसे विषयों पर लिखा जाना चाहिए। उसके बाद है कि आलेख में क्या गुण होने चाहिए, आलेख की भाषा शैली कैसी होनी चाहिए। ये थे अपने सत्रह प्रश्न जो कि मैंने आपको फटाफट से आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए जो है फटाफट से मैंने करवा दिए। इसको जो है आपको वीडियो को रोक रोक के जो है ये जो जितने भी प्रश्न हैं आपको अपने नोटबुक के अंदर नोट करना है। आप सभी को पता है कि देखिए एग्ज़ाम नज़दीक आ गए हैं, बहुत कुछ अभी जो है आपको प्रोवाइड करवाने वाला रह चुका है, तो मैं फटाफट से जो है आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, तो आप जो है फटाफट से नोट करिएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, वंदे मातरम।